नमस्कार बच्चों, आज के इस वीडियो में हम गेट टर्न ऑफ यानी GTO के applications, उसके merits, demerits means advantages and disadvantages के बारे में बात करेंगे। बच्चों, पिछले वीडियो में हमने डिस्कशन किया भी था कि जो GTO है उसके अंदर कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स है, जिसमें सबसे पहला स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स था सेल्फ टर्न ऑफ कैरेक्टरिस्टिक्स। मेरे वर्ड को कैच कीजिएगा बच्चों, सेल्फ टर्न ऑफ मीन्स ये डिवाइस सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के प्रॉब्लम को दूर कर रहा है, क्योंकि वहां सेल्फ टर्न ऑफ नहीं होता था। We need commutation circuit for turn off, लेकिन यहाँ ये सेल्फ टर्न ऑफ कर रहा है और इसीलिए इसका स्पेशल एप्लीकेशन नॉर्मली हम करते हैं चॉपर में और साथ में इन्वर्टर में। और मैंने डिस्कस भी किया था कि चॉपर और इन्वर्टर आज के टाइम का बैकबोन है, क्योंकि अब हम Power Electronics के सबसे वास्ट applications में सबसे मेजरेबल applications की यहाँ पे चर्चा कर रहे हैं। तो आइए बच्चों, इन्हीं चीज़ों को समझ के कुछ कम यहाँ लिस्टिंग मैंने की है आपके लिए कि GTO को कहाँ कहाँ हम यूज़ करते हैं कि करके समझते हैं। सबसे पहला एग्जाम्पल मैं लेता हूँ एसी ड्राइव्स। आप एसी ड्राइव्स सुनते ही याद कर रहे होंगे, वो मशीनें जो एसी से ऑपरेट होती हैं, क्योंकि ड्राइव का मतलब होता है कंट्रोल ऑफ मोशन, यानी एक एसी मोटर्स के जब हम मोशन को कंट्रोल करते हैं तो उसको बोलते हैं एसी ड्राइव। अब उस मोशन को कंट्रोल करने के लिए मेरे पास अलग-अलग पैरामीटर्स चेंज करने पड़ते हैं। जैसे मैं अगर इंडक्शन मोटर है या इंडक्शन एसी ड्राइव है तो मैं फ्रीक्वेंसी को चेंज करके डिवाइस के स्पीड को कंट्रोल करूंगा। मेरे पास डीसी मोटर है तो वहां मैं वोल्टेज को चेंज करके वोल्टेज को चेंज करके स्पीड को कंट्रोल करूंगा। तो बच्चों, यहाँ पे मेरा जो GTO है वो स्मार्ट रोल प्ले करेगा इन एसी ड्राइव्स के कम्यूटेशन सर्किट में, कम्यूटेटर सर्किट में, एसी ड्राइव्स के कन्वर्टर सर्किट्स में। वो जरूरत पड़ने पे ऑफ करेगा, जरूरत पड़ने पे ऑन करेगा और एसी ड्राइव्स को इफेक्टिवली कंट्रोल करेगा। आइए बच्चों, अब हम सेकंड एप्लीकेशन की बात करते हैं, वो है डीसी ड्राइव्स। और डीसी ड्राइव्स में स्पेशली हमने चर्चा किया डीसी चॉपर्स। तो जब बच्चों हम किसी मोटर को यानी डीसी मोटर्स के स्पीड को कंट्रोल करते हैं, that is called DC drives. और यहाँ डीसी चॉपर का मतलब होता है कि मुझे इनपुट भी डीसी है, आउटपुट भी डीसी चाहिए, लेकिन वोल्टेज का जो मैग्नीट्यूड है वो चेंज करना है। आप कोरिलेट कीजिए, ऐसा कोई डिवाइस मेरे पास एसी में भी अवेलेबल है जो वोल्टेज के लेवल को चेंज करता है। आपने सही बोला, yes, that is called transformer. लेकिन डीसी पे ट्रांसफार्मर काम नहीं करता क्योंकि फैराडे लॉ ऑफ इंडक्शन नहीं होता। यहाँ पे बच्चों अगर डीसी को डीसी में कन्वर्ट करना हो, वोल्टेज को स्टेप अप स्टेप डाउन करना हो तो डीसी चॉपर हम यूज करते हैं। और GTO का ये स्पेशल रोल है डीसी चॉपर में, क्योंकि सेल्फ टर्न ऑफ एबिलिटी इस GTO के पास है।
बच्चों हम बात करेंगे एसी स्टेबलाइजर्स को, जिसको हम बोलते हैं एसी स्टेबलाइजिंग पावर सप्लाईज। यानी एसी में जब हमें स्टेबल वोल्टेज देना होता है, हार्मोनिक्स को रिमूव करके हमें कांस्टेंट वोल्टेज देना होता है, उस कंडीशन में हम एसी स्टेबलाइजर्स यूज करते हैं। और इन एसी स्टेबलाइजर्स के ऑटो कट और कंट्रोलिंग के लिए हमें जरूरत पड़ता है एक ऐसे डिवाइस का जो बहुत fast turn on and turn off और वो है एसी, एसी पे ऑपरेट होने वाला गेट टर्न ऑफ यानी GTO. डीसी सर्किट ब्रेकर्स, बच्चों आपको याद होगा सर्किट ब्रेकर्स एक ऐसा डिवाइस है जो कि रिले के द्वारा सेंस किए हुए सिग्नल के अकॉर्डिंग एक्ट करता है, यानी सर्किट को ब्रेक कर देता है। यानी वहाँ स्विचिंग डिवाइस है, स्विचिंग, वहाँ स्विचिंग ऑपरेशंस होते हैं उस सर्किट ब्रेकर को ऑपरेट करने के लिए, तो वहाँ पे स्विचिंग ऑपरेशन, वो भी फास्ट स्विचिंग ऑपरेशन के लिए हमें जरूरत पड़ती है GTO की। सिमिलरली बच्चों इंडक्शन हीटिंग में आप इंडक्शन हीटिंग वेल्डिंग के बारे में पढ़े होंगे, तो इंडक्शन हीटिंग में जहाँ पे इंडक्शन प्रिंसिपल यूज करते हैं हीटिंग में, वहाँ हम यूज करते हैं GTO को। सिमिलरली और भी बहुत सारे ऐसे लो पावर applications है जो मैं यहाँ समय की वजह से मेंशन नहीं कर पाऊंगा, लेकिन आप उसको डे टू डे लाइफ में यूज कर रहे हैं, आप अपने मोबाइल में यूज कर रहे हैं, ऐसे बहुत सारे applications है जहाँ पे आप इस GTO को यूज कर रहे हैं। अब आइए बच्चों GTO के अंदर कौन-कौन से मेरिट्स हैं यानी Advantages क्या है GTO को हम समझते हैं। सबसे पहला एडवांटेज जो हम कई बार डिस्कशन में ला चुके हैं वो है GTO एक सेल्फ टर्न ऑफ डिवाइस है। इसका मतलब है कि हमें बल्कि कम्यूटेशन सर्किट की जरूरत नहीं पड़ेगी। आपको याद होगा कम्यूटेशन सर्किट कौन-कौन से हैं, class A, class B, class C commutation जो हम आगे डिटेल में पढ़ेंगे। तो इस हेवी कम्यूटेशन सर्किट को एलिमिनेट करने की एबिलिटी इस GTO के अंदर होती है, क्योंकि ये गेट सर्किट को यूज करके टर्न ऑफ करता है। तो बेनिफिट क्या मिला बच्चों मुझे, एक तो फास्ट इसकी स्विचिंग हो जाएगी, फास्ट टर्न ऑफ हो जाएगा, फोर्स कम्यूटेशन की जरूरत नहीं पड़ेगी, और सबसे बड़ी बात कॉस्ट का रिडक्शन होगा क्योंकि कम्यूटेशन सर्किट काफी कॉस्टली होते हैं। साथ साथ वेट भी कम होगा इस डिवाइस का, क्योंकि कम्यूटेशन सर्किट में हम अलग-अलग टाइप के कंपोनेंट्स लगाते हैं, फिल्टर्स लगाते हैं, कैपेसिटर्स लगाते हैं, और वहाँ इंडक्टर्स यूज करते हैं, चोक कॉइल्स यूज करते हैं, तो वहाँ उसकी वेट जो ज्यादा हो जाती है। सेकंड बच्चों मैं एडवांटेज की बात करूंगा तो इस डिवाइस के अंदर जो एकॉस्टिक साउंड होता है, जो नॉइस होता है, जिसको हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नॉइस होता है, वो हट जाता है। क्यों हट जाता है? क्योंकि आपको याद होगा सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के कम्यूटेशन के बारे में जब हमने चर्चा किया था, और आगे इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे भी, तो कम्यूटेशन में हमें इंडक्टर की जरूरत पड़ती, चोक कॉइल की जरूरत पड़ती, तो यहाँ पे चोक कॉइल की जरूरत नहीं है कम्यूटेशन, क्योंकि सेल्फ टर्न ऑफ डिवाइस है, तो इसीलिए यहाँ पे इस तरह के नॉइस, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक नॉइस और एकॉस्टिक साउंड्स नहीं होते हैं।
बच्चों अगले मैं बात करूंगा, क्योंकि ये सेल्फ टर्न ऑफ डिवाइस है तो उसकी टर्न ऑफ प्रोसेस काफी फास्ट होगी, यानी इसकी स्विचिंग फ्रिक्वेंसी काफी अच्छी हो जाएगी, क्योंकि कम टाइम में device turn on turn off हो सकते हैं तो टाइम पीरियड रिड्यूस हो जाएगा, तो इसकी फास्ट स्विचिंग ऑपरेशन डिवाइस हम इसको बोल सकते हैं। फिर हम बात करेंगे बच्चों इसकी ओवरऑल एफिशिएंसी की, क्योंकि इसके अंदर लॉसेस मिनिमम से मिनिमम होंगे तो उसकी एफिशिएंसी अच्छी होगी। और दूसरी, इसका जो D I by D T rating होगा टर्न ऑन का, वो मोर होता है। अब हम बात करेंगे Disadvantages की, GTO के अंदर क्या-क्या लिमिटेशन है। तो बच्चों ऑन जो स्टेट वोल्टेज ड्रॉप होता है, जो लॉसेस होते हैं वो सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर के मुकाबले थोड़े ज्यादा होते हैं, जो एक तरह से इसके अंदर लिमिटेशन है। दूसरा बच्चों, जो गेट ट्रिगरिंग होती है वो रिक्वायर्ड होती है इसमें, क्योंकि ट्रिगरिंग को यूज करके हम टर्न ऑन करते हैं, टर्न ऑफ करते हैं, तो विदाउट गेट ट्रिगरिंग इस डिवाइस का कोई मीनिंग नहीं है। लेकिन Thyristor में हम without gate triggering other mechanism को यूज करके भी डिवाइस को टर्न ऑन कर सकते हैं। लैचिंग और होल्डिंग करंट, आपको याद होगा सिलिकॉन कंट्रोल रेक्टिफायर के टाइम में लैचिंग और होल्डिंग करंट का हमने चर्चा किया था। तो लैचिंग और होल्डिंग करंट इस डिवाइस यानी GTO के अंदर SCR के कंपैरेटिवली ज्यादा होता है। ये डिवाइस इफेक्टिव तो है, लेकिन इस डिवाइस को जब हम ऑपरेट करते हैं एज ए ड्राइव applications में तो लॉसेस भी इसके अंदर ज्यादा होने लगते हैं। तो इस तरह के बहुत सारे इसके लिमिटेशंस भी हैं, Advantages तो थे ही, लिमिटेशंस भी हैं, जैसे रिवर्स वोल्टेज ब्लॉक करने की कैपेबिलिटी फॉर इसके SCR के अंदर कम होती है। तो ये एक कुछ लिमिटेशन है जो कि इन्वर्टर और चॉपर के एप्लीकेशन में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम क्रिएट करता है। तो आइए बच्चों, अब हम बात इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं और अगले वीडियो में हम सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक का चर्चा करेंगे, जिसमें हम सिलिकॉन कंट्रोल्ड रेक्टिफायर और GTO के बीच का कंपैरिजन देखेंगे। That's all about this video. Thank you so much.